दोस्तों आज मैं All of Us Are Red series के season 1 के episode 1 को explain करने वाला हूँ जो हाली में Netflix पर आई है और ये series zombie movies की category में trending में चल रही है इसकी IMDb rating 7.6 out of 10 है तो अगर आपको explanation पसंद आए तो वीडियो को like कर देना और अगर आप चाते होगे मैं इसका episode 2 भी explain करूँ तो नीचे छोटा सा comment कर देना मैं उसे भी explain करने की कोशिश करूँगा Now explain this movie कहानी की शुरुआत में हम जिंसु नाम के एक लड़के को देखते हैं जिसे स्कूल के कुछ दबंग students वान और गुई बहुती बुरी तरह से मार रहे होते हैं क्योंकि जिंसु ने कुछ दिन पहले suicide करने की कोशिश की और उसने suicide note पर इन दोनों लड़कों का नाम लिखा था कि वो इन दोनों की वज़ा से suicide कर रहा है गुई उसे इतना मारता है कि उसके मुँसे खून निकलने लगता है इसी दोरान हम देखते हैं कि जिंसु बहुती जादा aggressive हो जाता है और वो एक जॉंबी की तरह गुई पर attack करने की कोशिश करता है लेकिन इस दोरान जिंसु का balance बिगड जाता है और वो नीचे गिर जाता है इसके बाद सीन शिफ्ट होता है और जिंसु एक hospital में पढ़ा हुआ होता है और उसे देखने के लिए उसके डैड मिस्टर ली वहाँ पर पहुशते हैं पहले तो जिंसु उसके डैड इसे normal इंसान की तरह बाते करता है लेकिन कुछ देर बाद वो फिर से एक zombie की तरह behave करने लगता है हाला के मिस्टर ली उसे शांद करानी की कोशिश करते है लेकिन वो मिस्टर ली को काटनी की कोशिश करता है अब मजबूरन मिस्टर ली को एक book की मदश से उसे बेहोश करना पड़ता है इसके बाद मिस्टर ली जिन्सू को बैग में भर कर अपने घर ले जाने लगते हैं यहाँ पर एक बाद तो बिल्कुल साफ है कि मिस्टर ली अपने बेटे की इस कंडिशन के बारे में कुछ ना कुछ जानते हैं और यह बात किसी को पता ना चले इसलिए वो इस सिच्वेश दिख रहा था इसलिए वो उसके साथ खेलने लगती है लेकिन वो चुवा उसके आथ पर काट लेता है तबी हम देखते हैं कि वो चुवा भी किसी जॉंबी की तरह बीएफ कर रहा है तबी वह पर यॉंजू का साइंस टीचर मिस्टर ली आ जाता है उसे देखकर चॉंग्सों और उंजो बच्पनके क्लोस फ्रेंड होते हैं किके वो एक दूसरे के पडोसी होते हैं चॉंग्सों उनजो से प्यार करता है लेकिन वो ये बात उससे बताने से भी दरता है लेकिन ओंजो सुयोग को लाई करते है लेकिन सुयोग क्लास की मॉनिटर नामरा को पसंद करता है आईनो आपको थोड़ी सी कन्फिजन हो रही होंगी तो आप वीडियो को रिपीट करके सुन लेना आपको समझ में आ जाएंगा खैर मुझे कॉमेंट करके बताना इस प्यार को क्या नाम दे इसके बाद हम वान और गुई को देखते हैं जो दो स्टुडन्स को परेशान कर रहे होते हैं उनमें से एक का नाम ओंजी होता है और दूसरे का नाम चुलसू होता है गुई उन्हें बहुत तंग करता है लेकिन अद तो तब हो जाती है जब वो ओंजी की नेक्ट वीडियो रिकॉर्ट कर लेता है और उन्हें धमकी देने लगता है कि मैं ये वीडियो दो दिन बाद सोशल मीडिया पर अपलोड कर दूँगा गुई ऐसा इसलिए कर रहा था क्योंकि चुलसू ने गुई का नाम प्रिंसिपल को बता दिया था कि उसी की वज़ा से उस रात जिन्सू मारा गया वैसे मैं आपको बता दू जिन्सू मारा गया और उसकी देट कैसे हुई है हमें नेक्स एपिसोड में पता चलेंगा इसके बाद हम यॉन्जू को देखते हैं जिसके अंदर अब इंफेक्टेड होनी की वज़े से बदला होने लगे और वो अपने हातों की रसी को तोड़ कर खुद को आजाद कर लेती है फिर हम चौंक सन और ओंजो को देखते हैं जिनकी कलास चल रही होती है यहाँ पर हम हिसू नाम की एक लड़की को देखते हैं जिसके पेट में अचानक से दर्द होने लगता है इसलिए वो मिस पार्क से परमिशल लेके मेडिकल रूम में चली जाती है इसके बाद मिस पार्क बोट पर एक फॉर्मूला लिखती है और नामरा से उसका अंसर पूछती है जिसका अंसर नामरा सही सही देती है लेकिन जब मिस पार्क सुयोग को खड़ा करती है और उससे पूछती है के नामरा ने अभी क्या का तुम उससे एक्स्प्लेंड करो इ इसके बाद मिस पार्क सुयोग की मदद से यॉन्जू को मेडिकल रूम में ले जाती है, यहाँ पर हम हिसु को देखते हैं, जिसकी तबियत और भी खराब होने लगी है, इधर नर्स जब यॉन्जू का टेंपरेचर चेक करती है, तो वो बहुत काम होता है, इसलिए नर्स मि से यूजान ऑस्पिटल में एड्मिट करना होगा, तबी हम देखते हैं कि यॉन्जू अब दीरे दीरे जॉम्बी में बदलने लगी है, उसकी ऐसी आलत देखकर सब लोग बहुत ज़ादा डर जाते हैं, और मिस पार्क पोलिस को कॉल करके बुला लेती है, अब से कहने लगता है कि यॉन्जू को हॉस्पिटल की नई कॉरंटाइन करने की ज़रूरत है, तुमने उसे हॉस्पिटल बेचके बहुत बड़ी गलती कर दी, लेकिन प्रिंसिपल को उसकी बातों पर यकिन नहीं होता, क्योंकि ये सब जो कांड हुआ है, वो मिस्टर ली की व जैसे बदला होने लगे, तभी वो नर्स पूरी तरह से एक जॉंबी में कनवर्ट हो जाती और एक स्टूडन पर बहुत ही बुरी तरह से अटैक कर देती है, इसके बाद वो स्टूडन भी जॉंबी में बदल जाता है, और वो भी बाकी स्टूडन्स पर अटैक करना शुर होने लगता है, क्योंकि वो उसे पसंद करता है, और उसे ये विश्वास दिलाता है कि मैं सब कुछ ठीक कर दूंगा, लेकिन उन्ची उसकी बात नहीं सुनती है, और आगे बढ़ने लगती है, लेकिन जब वो नीचे देखती है, कि स्टूडन्स पर जॉंबी ने अटैक क हो जाती है, अब वहाँ पर जॉंबी भी आ जाते हैं और उन लोगों को बहुत ही बुरी तरह से काटने लगते हैं, फिर हम देखते हैं कि एक जॉंबी ओंचों पर अटैक करने की कोशिश करता है, अब वो जॉंबी ओंचों को काट पाता है या नहीं हमें नेक्स करने के लिए थैंक्यू सो मॉच मैं मिलता हूँ आपसे एपिसोड टू में तब तक के लिए टेक क्यार लफ यू बाइबाए